नानी दादी के तरीके से ऐसा हेयर कलर बताऊंगी, एक दफ़ा अगर आप लगाएंगे तो पूरा महीना आप सुकून करेंगे, कहीं भी जाने से पहले सोच में नहीं पड़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज आप लोगों के साथ पुराने वक्तों का फार्मूला जो है वो शेयर करूँगी। लोग अपने बालों को कैसे कलर करते थे, कैसे अपने बालों को घर पर रह के डार्क ब्राउन या फिर गोल्डन या फिर ब्लैक कलर करते थे। फ़िलहाल आज हम बात करेंगे बालों को ब्राउन करने की। बड़ा ही खूबसूरत कलर शेड आएगा और आप देखिएगा और मुझे बताइएगा, एक दफ़ा ज़रूर यूज़ कीजिएगा और फिर मुझे कमेंट करके बताइएगा। अच्छा जी, सबसे पहले मैं आपको इस फूल की जो पत्तियाँ हैं ना, इसका नाम बताती हूँ। अच्छा जी, इस फूल की पत्तियों का नाम है हिबिस्कस, ठीक है, हिबिस्कस। आप इसको गूगल पे सर्च करेंगे या फिर यूट्यूब पर आप देखेंगे तो आपको इसका फौरी तौर पे पता चल जाएगा, ठीक है। और उर्दू में इसको क्या कहते हैं वो भी मैं आपको बता देती हूँ। गुले गुलहार इसको कहते हैं, ठीक है, हिबिस्कस गुले गुलहार इसको कहते हैं उर्दू में, गुले गुलहार, ठीक है। और साथ ही साथ हम लेंगे ऑलिव्स। ऑलिव्स जो हमारे बालों को कलर करता है ना, ब्राउन जो कलर हम चॉकलेट ब्राउन कलर करते हैं, ऑलिव हमारे बालों को उस कलर में उस तरफ लेके जाता है कि हमारे बालों पे डार्क ब्राउन जो कलर आता है ना, और उसमें शाइन लेके आता है। अच्छा, यहाँ पर गुले गुलहार फूल की पत्तियाँ, साथ ही साथ कुछ ऑलिव्स ज़ैतून ले लेने हैं और इन दोनों को, और साथ ही साथ हमने लेनी है कॉफ़ी पाउडर। इन तीनों चीज़ों से, फूल की पत्तियों से, कॉफ़ी से और ज़ैतून से हम बनाएंगे अपना हेयर डाई। अच्छा, जितने भी तरीके आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, आपने लगाए, यूज़ किया आपने, और आप लोग मुझे कमेंट्स करते हैं और मैं आप सबके कमेंट्स का जवाब भी देती हूँ। और मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग हमें मेरे जो कलर ट्राई करते हैं, फिर बाद में रिज़ल्ट मेरे साथ शेयर करते हैं। यकीन करें बहुत ज़्यादा दिल खुश हो जाता है इस बात को सुन के। अच्छा जी, यहाँ पर एक चाय वाली पत्ती जो है वो हमने वन टेबल स्पून इसके अंदर ऐड कर देनी है। अगर आपका दिल करे तो कर दे, ना करे तो ना कीजिएगा। मैं इसलिए करूँगी, चाय की पत्ती से हमारे बालों में एक शाइन सी आ जाती है, हमारे बालों पे जो कलर है वो थोड़ा सा लॉन्ग टाइम के लिए रहता है। मैंने एक टेबल स्पून इसके अंदर कॉफ़ी पाउडर का ऐड कर दिया है और एक से दो टेबल स्पून जो है मैंने ऑलिव्स के ऐड कर दिए हैं और एक कप मैंने, एक गिलास सॉरी मैंने पानी का ऐड कर दिया है। या जितना आपने अपने बालों को लगाना है उस हिसाब से कर लीजिएगा। और अगर आपके कमर तक बाल हैं तो उस हिसाब से मैं आपको बता रही हूँ, इस रेमेडी की क्वांटिटी आपने उस हिसाब से अपने बालों के हिसाब से लेनी है, ठीक है। एक गिलास पानी, उसके अंदर दो टेबल स्पून मैंने ऐड कर दी ऑलिव्स की और एक टेबल स्पून में ऐड कर दिया कॉफ़ी का और एक ही टेबल स्पून मैंने ऐड कर दिया चाय वाली पत्ती का, ठीक है। इन तीनों चीज़ों को मिक्स करना है और साथ ही साथ ये फूल की जो पत्तियां हैं ये आपने ऐड कर देनी इसके अंदर। आप जैसे कि देख रही हैं ये बड़ा ही खूबसूरत फूल है। इसको सुखा के बाज़ार में कहीं भी लोकल मार्केट से या किसी भी ऑनलाइन शॉपिंग सेंटर से आपको ये मिल जाएगा। बहुत ही सस्ता है। आप इसको एक दफ़ा ला कर और कई साल तक आप इसको स्टोर कर सकते हैं। ये ना तो ख़राब होगा और सिर्फ़ हमें वन टेबल स्पून या टू टेबल स्पून हमें चाहिए, इतने में ही ये काफ़ी है। इससे ही हमारे बालों को अच्छा सा कलर आएगा, हमारे बालों पे अच्छा कंडीशनर के तौर पे काम करेगा। और आप एक दफ़ा इसको यूज़ कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको रिज़ल्ट मिलेंगे। यहाँ पर जितना भी मैंने चीज़ें इसके अंदर पानी के अंदर शामिल की हैं और इसके अंदर टू टेबल स्पून मैं हिबिस्कस की ऐड कर दूँगी फूल की पत्तियों के, तो दो टेबल स्पून काफ़ी हैं। तो आप भी इतना ही कर लीजिएगा। अगर आप चाहें तो ज़्यादा भी कर सकते हैं, वरना जितना मैंने किया आप उतना भी कर सकते हैं। इससे भी इसका काफ़ी अच्छा सा अर्क निकल जाएगा जो कि आपके बालों पे बड़ा अच्छा और शानदार कलर लेके आएगा। अच्छा जी, ये एक दफ़ा आप पंसारी की स्टोर से या दुकान से पचास रुपए की लाएँ और आपका पूरा साल बहुत ही ईज़िली निकल सकता है। तो इसको किसी कंटेनर जार में इसका पाउडर बना ले। वैसे मैं पाउडर नहीं आपको कहूँगी कि आप बनाएं, आप ऐसे ही रख लें। और अगर आपने बनाना तो आप बना भी सकते हैं, क्योंकि पाउडर में जल्दी से कुछ कीड़े वगैरह लग जाते हैं, लेकिन इसमें नहीं लगेंगे। अच्छा जी, यहाँ पर फ्लेम को मैंने ऑन कर दिया और इसको मैंने अब इतना पकाना है कि सारी चीज़ों का जो असर है वो इस पानी के अंदर निकल जाए। कोई भी लम्स, कोई भी ऐसा वैसा कोई चीज़ नहीं बनेगी। आपको बड़ा अच्छा सा कलर आएगा और जैसे जैसे आप देख रहे हैं इसका अर्क निकलता जाएगा। और ऑलिव्स जो मैंने इसके अंदर ऐड किए हैं ना, उसके साथ हमारे बालों पे नेचुरल कलर आएगा। आप सिंपल ऑलिव्स भी लेके ना तो उसको भी ग्राइंड करके और मेहंदी में ऐड करके अपने बालों को लगाएं, उससे भी बड़ा अच्छा कलर आएगा। खैर, यहाँ पर मैंने ऑलिव्स लिए हैं और चाय वाली पत्ती ली है और फूल की पत्तियाँ ली हैं और सारी मैंने चीज़ें लेकर तो इनको मैंने एक अर्क के तौर पे मैंने इसको फ्लेम पे रखा और पाँच से दस मिनट के लिए मैंने इसको रखा। आपके पास अगर टाइम है थोड़ा ज़्यादा टाइम इसको रखिएगा ताकि इसका जो असर है ज़्यादा निकले। अच्छा, कोई भी स्टेनर लेके आप इसको स्टेन कर लें और देखिए माशाल्लाह कितना खूबसूरत कलर आ रहा है, शानदार कलर आ रहा है और ऐसे ही आपके बालों पे भी कलर आएगा। और डार्क ब्राउन की तरफ या लाइट ब्राउन, कोई सा भी टाइमिंग आप चेक कर सकते हैं कितनी देर आपने रखना है या कितनी क्वांटिटी में आपने रखना है। कलर कर करके हमें इतना तो अंदाज़ा हो चुका है कि हमें अपने बालों पे कितनी देर तक रखना है और हमारे बालों पे ऐसा कलर आएगा। देखिए जितना खूबसूरत कलर हम बाउल में लग रहा है ना, इस इस तरह का ही कलर आपको बालों पे भी आएगा। तो इंशाल्लाह आप इस रेमेडी को ट्राई कीजिएगा और बाज़ार वाले कलर को तो आप भूल ही जाएंगे, इस कदर शानदार इस पे आपके बालों पे कलर आएगा।
बस ये सारा जितनी मैंने क्वांटिटी आपको बताई है आप अपने बालों के हिसाब से लीजिएगा और फिर आप ऐसे ही अर्क निकाल के तो किसी स्प्रे बॉटल में डाल के या फिर अगर आपने ऐसे ही अपने बालों को ब्रश की मदद से लगाना है वैसे लगा लीजिएगा। अच्छा, मेरे पास स्प्रे बॉटल वाली जो कलर है उसका कलर ब्लैक है, तो मैंने जहाँ कोई भी सिंपल सी बॉटल ले लें उसमें आपने डाल देनी है। और इसके बाद जब आपने निकाला ब्रश की मदद से थोड़ा सा बाउल में डाला, ब्रश की मदद से आपने अपने बालों पे लगा लिया। अगर आपके पास स्प्रे बॉटल है तो बहुत अच्छी बात है, आप मीन्स के आधे घंटे के लिए अपने बालों पे लगा के छोड़ दें या कलर आप चेक कर लें, इतना शानदार कलर आएगा आपको, इतना खूबसूरत कलर आएगा कि आप कहेंगे कि वाकई मैंने कोई आप लोगों के साथ हेयर कलर की रेमेडी शेयर की है। अच्छा जी, यहाँ पर जो चैनल पे न्यू है चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस किया करें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो जो है आप तक पहुँची जा सके। और साथ ही मेरी वीडियो को शेयर भी किया करें। मैं आप सबके कमेंट्स पढ़ती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप मुझे इतने अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हैं और आप सबका बहुत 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 शुक्रिया अदा करती हूँ। आप लोग मेरे चैनल को बहुत ज़्यादा पसंद करें, ऐसे ही आपने मेरे साथ रहना। मैं इंशाल्लाह आप लोगों के लिए ऐसे ही home remedies बनाती रहूँगी जो कि यहाँ पे ओमान में मैं सैलून में देखती हूँ और आप लोगों के साथ शेयर भी करती हूँ। इंशाल्लाह आप लोगों को मेरी रेमेडी पसंद आती भी है और आगे भी आप लोगों के साथ ऐसे ही शेयर करती रहूँगी। और आज ही किसी भी लोकल मार्केट से या किसी भी पंसारी के स्टोर से ये फूल की पत्तियाँ लेकर और ऑलिव्स लेकर और किसी कंटेनर जार में इसका अर्क निकाल के डालें और अपने बालों पे लगाएं, इंशाल्लाह शानदार कलर आएगा। और मुझे दीजिए इजाज़त, मिलेगी इंशाल्लाह एक नई वीडियो में आपके लिए बहुत अच्छी रेमेडी लेकर आऊँगी। तो तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा।